चाइनीज ऐप्स पर सरकार का तीसरा सर्जिकल स्ट्राइक, PUBG सहित 118 ऐप्स हुए बैन।
Prahar Times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. भारत सरकार ने चीनी ऐप्स पर तीसरी बार सर्जिकल स्ट्राइक करते हुए 118 मोबाइल ऐप्स पर प्रतिबंध लगा दिया है। भारत में अब तक चीनी ऐप्स जो बैन किए गए हैं उनकी संख्या कुल 224 हो गई है। भारत में सबसे टॉप पर था PUBG, जिसे सरकार ने बैन कर दिया है। भारत में PUBG के मोबाइल यूजर्स की संख्या 175 मिलियन यानी कि 17.5 करोड़ थी, जो दुनिया के किसी भी देश के मुकाबले भारत में सबसे ज़्यादा संख्या थी। PUBG खेलने वालों में मायूसी ज़रूर है, मगर देश की सुरक्षा भी ज़रूरी है। PUBG ban सहित 118 ऐप को बैन करने के पीछे का मकसद है सुरक्षा। सरकार की तरफ से कहा गया है कि ये ऐप्स भारत की सुरक्षा, एकता और अखंडता को नुकसान पहुंचा सकती थी। जो ऐप्स बैन किए गए हैं, इन ऐप्स के ओर से कलेक्ट किए गए डेटा को लेकर सवाल उठ रहे थे और राष्ट्रीय सुरक्षा के मद्देनज़र फैसला लिया गया। 118 चाइनीज ऐप को बंद कर दिया गया है। Indian cyber crime coordination centre और होम मिनिस्ट्री की तरफ से इन सभी ऐप्स को बैन करने की मांग की गई थी और भारत सरकार ने 118 ऐप्स पर बैन लगा दिया है, जिसमें PUBG भी शामिल है। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.